साथियों नमस्कार। साथियों, इस वक्त आपकी मोबाइल स्क्रीन पर जो तस्वीरें नजर आ रही हैं उसी गांव की हैं जिस गांव में दो दिन पहले आगजनी की घटना हुई थी। हम चाहेंगे हमारे तमाम दर्शक इस वक्त जो वीडियो को देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। और ये पूरी घटना बाड़मेर जिले के चौहटन क्षेत्र के सुइयों का तला गांव में एक आगजनी की घटना हुई थी, जो पिता अपनी बेटियों के लिए कई सारे सपने देखे थे, अपनी पूरी उम्र बेटियों की शादी करने के लिए पैसा कमाने में गुजार दी। उस पिता के घर पर जिस समय बेटियों की शादी होनी थी उसी से करीब दो दिन पहले इतना बड़ा बड़ा पहाड़ टूट गिरा कि वो जो लगातार सपने देख रहा था अपनी बेटियों की शादी के लिए, सारे के सारे सपने जो है चकनाचूर हो चुके हैं। घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस भी मौके पर पहुंची, लेकिन आज हम आपको तीसरे दूसरे दिन की तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां पर लगातार जनप्रतिनिधि पहुंच रहे हैं, अलग-अलग लोग पहुंच रहे हैं, परिजनों को, परिवार को संबल दे रहे हैं। और आप जो जिस तरह आप मोबाइल स्क्रीन पर इस वक्त तस्वीरें देख पा रहे हैं कि जिला प्रमुख और प्रधान वगैरह सब जनप्रतिनिधि जो है वो घटना स्थल पर पहुंचे हैं, परिजनों को संबल दे रहे हैं। हम चाहेंगे कि हमारे तमाम दर्शक इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वो शेयर करें। और जो पिता अपनी बेटियों के लिए, जिसने पिता ने जो सपने देखे थे वो सपने चकनाचूर हो गए। सपने जो है वो पिता के सपने पूरे नहीं हो पाए, क्योंकि एक बहुत बड़ी आगजनी की घटना हो गई। गनीमत रही कि इतनी बड़ी आगजनी होते हुए एक किसी तरह की जनहानि नहीं हुई, क्योंकि वहाँ पर लोगों की सूझबूझ के कारण सबको वहाँ से हटा दिया गया था। और जो पिता था उसकी दो बेटियों की शादी होनी थी, उसके घर के अंदर सामान रखा हुआ था, सारा का सारा जलकर राख हो चुका है। दूसरे दिन जनप्रतिनिधि भी मौके पर पहुंचे और जब जनप्रतिनिधि वगैरह सब मौके पर पहुंचे, उसकी जो तस्वीर है इस वक्त हमारे दर्शकों को दिखा रहे हैं। हम चाहेंगे हमारे तमाम दर्शक इस वीडियो को भी शेयर करें। हमने आपको पहले की तस्वीरों में भी बताया था कि किस तरह से जो घर के अंदर रखा हुआ सामान, जेवरात सब जलकर राख हो चुके हैं। वो उन नोटों की गड्डियां भी हमने आपको दिखाई जो पूरी तरह से जलकर राख हो चुकी है। बहुत बड़ा एक पिता पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। जिस तरह से पिता ने पूरी ज़िंदगी लगाकर पैसा कमाया था अपनी बेटियों की शादी करने के लिए, लेकिन एंड समय पर वो पैसा भी नहीं बचा और वो घर भी नहीं बचा। पूरी तरह से जलकर राख हो चुका है। पूरा का पूरा पैसा जो घर के अंदर रखा हुआ था, जेवरात रखे हुए थे बेटियों की शादी में देने के लिए, बेटियों को देने के लिए, सब कुछ जलकर राख हो चुका है। अलग अलग जनप्रतिनिधि भी मौके पर पहुंच रहे हैं और ये पूरी हम चाहेंगे हमारे तमाम दर्शक एक बार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
घणी जगह तो लापरवाही में पांच गया टाबर याद ही को आवे नहीं।
बे सौ रुपया और लाड़ नौ नौ बरा टाबर बे तो के कर हाँ तो
बड़ा टाबर है तो भाई केटा को नहीं रहता। पर तो भी दिमाग काम में लियो।
हाँ मतलब हाँ टाबर काटने वालो एक दिमाग काम लियो तो आज आदमी को नुकसान नहीं हुआ।
हाँ। ना ना बढ़िया बढ़िया। हाँ, आर्थिक नुकसान नहीं भरपाई हुई है मान के जो है तो भरपाई नहीं होगा।
भी एमएलए साहब कोई? एमएलए साहब गुणी है आज फ़ोन क्या आऊँ।
है हम के के था? है ना।